नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूं आपका हमारे YouTube channel में। तो गाइज आज की यह वीडियो मैं गारंटेड बोल सकता हूं कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगी, बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्ध होगी, क्योंकि गाइज अट्ठाईस तारीख को जो आप केमिस्ट्री का एग्जाम देने के लिए जा रहे हैं ना, उस पेपर को मैं आपको पहले ही दिखा दूंगा। अब आपको विश्वास नहीं होगा कि कैसे, तो गाइज देखिएगा, इस वीडियो को आपको एंड तक देखना पड़ेगा, आपको विश्वास हो जाएगा कि हाँ यही पेपर आ सकता है। मैं ये नहीं बोलूँगा कि आपको यही पेपर आएगा, परंतु गाइज आ सकता है, इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि guys A B C D E F F set तक पेपर आ रहे हैं हमारे मध्य प्रदेश में। तो मैं गारंटेड ये नहीं बोलता कि यही सेट आएगा, क्योंकि गाइज आपके ज़िले में कौन सा सेट आता है मुझे कोई पता नहीं, कौन कोई भी अंदाज़ा नहीं है, कोई सा भी सेट आ सकता है। फिर भी आपको ये वीडियो देख लेनी चाहिए, क्योंकि सेटों से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि सभी सेट्स में पेपर एक जैसे ही रहते हैं, बस प्रश्नों का थोड़ा बहुत हेर फेर हो जाता है। ये देखिए दोस्तों, आपके सामने सबसे पहला प्रश्न हमने यहाँ पर स्क्रीन पर ला दिया है, आप देख सकते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। सबसे पहला प्रश्न आप यहाँ पर देखेंगे, सही उत्तर चुन करके आपको लिखना है। जी हाँ गाइस, सही उत्तर आपको चुन करके लिखना है। यहाँ पर सबसे पहला प्रश्न आपको दिया गया है, एक सौ अस्सी ग्राम जल में मोलों की संख्या होगी, तो आपको इसमें सही आंसर छांट करके लिखना है। दूसरा प्रश्न आपको यहाँ पर दिया गया है, किसी तत्व का परमाणु क्रमांक सत्ताईस है और उसके परमाणु इस उसके परमाणु में न्यूट्रॉनों की संख्या चौदह है, तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होगी? बहुत आसानी से आप पता लगा सकते हैं। एक और बात मैं आपको क्लियर कर दूं कि यदि आपको आंसर नहीं पता है, आपके पास किसी तरीके की कोई सहायक सामग्री नहीं है, यानी परीक्षा अध्ययन, परीक्षा बोध, प्रश्न बैंक जो कुछ भी है वो नहीं है, तो हमें कमेंट करिएगा कि सर हमें आंसर शीट की ज़रूरत है, तो हमने आंसर शीट आपके लिए तैयार कर रखी है, बस आपके कमेंट की ज़रूरत है, हम अपलोड कर देंगे, आप तक पहुँचा देंगे। ठीक है, देखिएगा तीसरा प्रश्न आपके सामने यहाँ पर मौजूद है, इन तत्वों में से कौन सा तत्व सबसे अधिक विद्युत ऋण विद्युतीय है? देख लीजिएगा आप अपने हिसाब से। चौथा प्रश्न आपके सामने यहाँ पर है, ठीक है, देखिएगा, किसी तंत्र को बंद तंत्र कहा जाता है यदि वह परिवेश के साथ रिक्त स्थान का विनिमय करता हो। पांचवा यहाँ पर है, आर्हेनियस के अनुसार अम्ल वे पदार्थ है जो, ठीक है, देख सकते हैं जो, यानी सही आंसर आपको इसमें से छांट करके लिखना है। अगला प्रश्न आपके सामने यहाँ पर स्क्रीन पर आ चुका है, देख लीजिएगा, वीडियो क्वालिटी थोड़ी बढ़ा लीजिएगा, क्योंकि गाइस इन इस तरीके के वीडियो में डाटा की कंजूसी करना अच्छी बात नहीं है, क्योंकि पूरे पूरे नंबर दिलाना कि नहीं कि हम आपको पूरी कोशिश कर रहे हैं, तो आप भी हमारी पूरी सहायता करिए, यानी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि जैसे ही मैं पेपर अपलोड करूं, असली पेपर अपलोड करूं तो आप तक तुरंत पहुंच जाए। ठीक है गाइज, तो आप समझ सकते हैं कि मैं क्या कहना चाहता हूं। बस सब्सक्राइब करिए, बस आप वीडियो को लाइक भी मत करिए, लाइक्स नहीं चाहिए मेरे को, बस आपकी सहायता हो जानी चाहिए अच्छे तरीके से। बस देख लीजिएगा आप अपने हिसाब से आगे, और आपका टाइम बर्बाद नहीं करूंगा मैं। आ, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा पांचवा प्रश्न आपके सामने यहाँ पर मौजूद है। ड्यूटेरियम की खोज रिक्त स्थान ने की थी। क्षार धातु रिक्त स्थान तत्वों से संबंधित है और शुष्क बर्फ रिक्त स्थान होती है। सिरके में पाए जाने वाले अम्ल का रासायनिक नाम रिक्त स्थान है और पेट्रोलियम के रिक्त स्थान द्वारा पेट्रोल एवं केरोसिन आदि प्राप्त होते हैं। ठीक है, देख सकते हैं आप सही आंसर क्या है आपको यहाँ पर।
असुविधा के लिए खेद है हमें, थोड़ा हमारा स्टैंड डगमगा गया था। देख सकते हैं यहाँ पर तीसरा प्रश्न आपके सामने मौजूद है, सही जोड़ी बनाइए। देख सकते हैं सही जोड़ी आपके सामने पूरी मौजूद है। गीगा एम्पियर, निष्क्रिय गैस और मानव रुधिर का पी एच और हाइड्रोलिथ, ठीक है, देख सकते हैं। इसके बाद चौथा प्रश्न आपके सामने यहाँ पर स्क्रीन पर आ चुका है। एक शब्द या एक वाक्य में आपको उत्तर लिखना है, ठीक है। देख सकते हैं सबसे कम क्षारीय धातु वर्ग दो में से आपको लिखना है, ये ध्यान रखिए वर्ग दो में से आपको लिखना है। कार्बनिक रसायन में नाभिक स्नेही अभिकर्मक से क्या अभिप्राय है और बेंजीन गंधयुक्त कार्बनिक यौगिक है, यह किस प्रकार के यौगिक कहलाते हैं। इसके बाद दो ग्राम हाइड्रोजन का N T N T P का आयतन आपको लिखना है, ठीक है। और मीथेन की संरचना संकरण के पश्चात किस प्रकार की होती है, देख लीजिएगा। इन सभी प्रश्न का आंसर आपको लिखना है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर प्रश्न नंबर पाँच आपको दिया गया है, देख सकते हैं प्रश्न क्रमांक पाँच, देखिएगा ये पूरा प्रश्न आपके सामने यहाँ पर मौजूद है। हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम में प्राप्त किन्हीं दो श्रृंखलाओं एवं सीरीज के नाम आपको लिखना है, दोनों एक ही श्रृंखला और सीरीज, ठीक है, देख लीजिएगा आप। एक इस तरीके से प्रश्न आपको पूछा गया है। ये अथवा वाला भी आप नोट कर लीजिएगा, हो सकता है कि ये ना आए ये आ जाए, या फिर ये ना आए ये आ जाए। इन सभी प्रश्नों को आप नोट कर लीजिएगा, ठीक है, देख लीजिएगा। आगे छठवां प्रश्न आपके सामने मौजूद है, डाइबोरिन की संरचना आपको लिखना है और अनुरूप अनुरूपता क्या है, कार्बन के प्रमुख अनुरूपों के नाम आपको लिखना है, ठीक है, देख सकते हैं। आगे सातवां प्रश्न आपके सामने यहाँ पर मौजूद है, बेंजीन में तीन द्विआबंध होते हैं, यह भी फिर भी यह अत्यधिक स्थायी है क्यों? और वुर्ट्ज रासायनिक अभिक्रिया का समीकरण आपको लिखना है और क्या यह अभिक्रिया से मीथेन बना सकते हैं। इसके बाद आठ आठवां प्रश्न आपके सामने यहाँ पर है, रासायनिक समीकरण को संतुलित करना क्यों आवश्यक होता है और रासायनिक समीकरण को संतुलित करने की विधियों के नाम आपको लिखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अथवा वाला भी अगर आप नोट करना चाहें तो कर सकते हैं। इसके बाद नौवां प्रश्न, बहुत कम समय में आपको बहुत अधिक प्रॉफिट में दे दूंगा गाइज, देखिएगा बहुत फायदा है इस चैनल को सब्सक्राइब करने में। ये तो कक्षा ग्यारहवीं है, आगे कक्षा बारहवीं के बोर्ड के पेपर भी इसी चैनल पर आपको मिल सकते हैं, तो गाइज सब्सक्राइब करने में आपका कोई नुकसान नहीं है, देख लीजिएगा। नौवां प्रश्न आपके सामने यहाँ पी ऑर्बिटल का चित्र आपको बनाना है, निरूपित करना है। इसके बाद ये प्रश्न भी आप नोट कर सकते हैं, ठीक है, देख लीजिएगा। अथवा वाला मतलब पढ़ने में आपका टाइम वेस्ट होगा, इसलिए आप वीडियो को रोक करके नोट कर ले। दसवां प्रश्न आपके सामने यहाँ पर है, आयतन ऊर्जा एवं इलेक्ट्रॉन बंधुता को आपको समझाना है। और ये देख लीजिएगा अथवा वाला, इलेक्ट्रॉन बंदी एलपीटी और विद्युत ऋणात्मकता में मूल अंतर क्या है, ठीक है, देख लीजिएगा। ग्यारहवां प्रश्न आपके सामने यहाँ पर मौजूद है, आवर्त तालिका का उपयोग करते हैं करते हुए निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर आपको देना है। ये चारों प्रश्न आपके सामने यहाँ पर है, देख लीजिएगा। ग्यारहवां प्रश्न आपने नोट कर लिया और ग्यारहवें प्रश्न का अथवा अगर आप नोट करना चाहते हैं तो ये लीजिए, आप नोट कर सकते हैं, लिख सकते हैं। तत्वों के निम्नलिखित युग्मों के संयोजन से बने यौगिकों के सूत्र आपको लिखना है, ठीक है। इन सभी तत्वों के संयोजन से क्या सूत्र आपको लिखना है, आप समझ सकते हैं कि प्रश्न आपसे पूछना क्या चाहता है, देख लीजिएगा। ये प्रश्न आपके सामने यहाँ पर मौजूद है। बारहवां प्रश्न, स्थिर ताप पर बंद पात्र में एक द्रव अपनी वाष्प के साथ साम्यावस्था में है, यदि अचानक पात्र का आयतन बढ़ जाता है तो क्या होता है? इन इन स्थितियों के आधार पर आपको आंसर देना है। अथवा ये रहा आपके सामने, निम्नलिखित स्पीसीज को लुईस अम्ल एवं लुईस क्षार में आपको वर्गीकृत करना है। तेरहवां प्रश्न आपके सामने यहाँ पर मौजूद है, ये भी आप नोट कर लीजिएगा। लुईस अम्ल एवं लुईस क्षार की परिभाषा आपको लिखना है। तेरहवां प्रश्न, जल में स्वतः प्रोटीनीकरण से आपका समझते हैं इसका क्या महत्व है। इसके बाद ये अथवा वाला नोट कर लीजिएगा। कर्तन और वेल्डिंग में परमाणविक हाइड्रोजन एवं ऑक्सी हाइड्रोजन टार्च किस प्रकार काम करती है, कार्य करती है, देख लीजिएगा। चौदहवां प्रश्न आपके सामने यहाँ पर, लिथियम और मैग्नीशियम एक समान व्यवहार प्रदर्शित करते हैं, समझाइए। और ये क्या होता है, जब सोडियम धातु को जल में डाला जाता है आपको पता है क्या होता है, और सोडियम पर हाई ऑक्सीकरण सोडियम पर ऑक्सीकरण को जल में घोला जाता है। सॉरी, मतलब थोड़ी पढ़ने में मिस्टेक हो रही है मेरे से, आप मेंटेन कर लीजिएगा, देख लीजिएगा। ये पंद्रहवां प्रश्न आपके सामने यहाँ पर मौजूद है। निम्नलिखित कार्बनिक यौगिकों के I U P A C नाम आपको लिखना है, देख लीजिएगा सभी यौगिक आपके सामने है। अथवा वाला ये रहा आपके सामने। एल्केन के प्रथम चार समजातीय यौगिकों के नाम आपको एवं सूत्र लिखना है। और सोलहवां प्रश्न में आपको ऊष्मागतिकी के निम्न समीकरण तकनी निम्न तकनीकी शब्दों को स्पष्ट आपको करना है। निकाय, परिवेश, आंतरिक ऊर्जा, एंथैल्पी और विस्तीर्ण गुण, देख सकते हैं। इसके बाद अथवा वाला भी आपके सामने यहाँ पर है, पूरा का पूरा प्रश्न आपके सामने है। किसी निकाय की आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन कब कब आता है और तीन परिस्थितियां बताइए। सामान्य स्थिति के लिए आंतरिक ऊर्जा परिवर्तन का समीकरण भी आपको लिखना है। प्रश्न हमारा कंप्लीट होता है। अगला प्रश्न की बारी आती है, सत्रहवां प्रश्न आपके सामने यहाँ पर मौजूद है, इसे भी आप अच्छे से नोट कर सकते हैं। पी ब्लॉक के तत्वों की विशेषताएं आपको लिखना है और निम्न बिंदुओं के आधार पर लिखना है। देख लीजिएगा, बिंदु आपके सामने है, अथवा वाला भी आपके सामने है। हीरे एवं ग्रेफाइट की संरचना में आपको अंतर लिखना है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप अच्छे से कंप्लीट कर सकते हैं। ये देखिए अठारहवां प्रश्न, कार्बनिक यौगिकों के संबंध में निम्न को समझाना है आपको। प्रेरणिक प्रवाद प्रभाव और अनुनाद संकरण, समावयवता और समजातीय श्रेणी, सजातीय श्रेणी, सजाती सॉरी सजाती है यहाँ पर आप देख सकते हैं। अथवा में देख सकते हैं निम्न के रासायनिक सूत्र एवं I U P A C नाम आपको लिखना है। सिरका, ग्लूकोज, पॉलीथीन, जहरीली शराब और क्लोरोफॉर्म। ठीक है, देख लीजिएगा अच्छे से, पूरा का पूरा प्रश्न पत्र हमने यहाँ पर कंप्लीटली देख लिया। सभी प्रश्न के प्रश्न पत्र यानी सभी प्रश्न आपके सामने यहाँ पर मौजूद है, देख सकते हैं। पूरा का पूरा प्रश्न पत्र यहाँ पर आपको दिखा दिया है मैंने। अब आपका धर्म बनता है कि चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर ले, जिससे कि हाँ अगला पेपर और अगले आंसर शीट की वीडियो आप तक टाइम टू टाइम पहुंचती रहे। ठीक है गाइस, तो मिलते हैं गाइस अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद और जय हिंद और जय भारत।